दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पर देख लो, पूरे बीस हज़ार रुपये का लोन तीन महीने के लिए, और इसके साथ साथ अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये तक का लोन ओनली KYC से। दोस्तों ये वीडियो उन लोगों के लिए वरदान है जो लोग बहुत सारी ऐप पर ट्राई कर चुके हैं, लोन नहीं मिला है, तो ऐसे में अब आपको टेंशन लेने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। आज मैं आपके लिए एक ऐसी लोन लेकर आया हूं, एक ऐसी ऐप लेकर आया हूं जो कि आपको सिर्फ और सिर्फ, ठीक है, आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर, यानी कि दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको सिर्फ KYC करनी है, नीचे वाले ऑप्शन पर देखेंगे और KYC करने मात्र से, ठीक है, आपको एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये का लोन मिल जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपका जो ब्याज है वो 2.4% पर मंथ से स्टार्ट होगा, यानी कि आपको 2.4% से भी मिल सकता है, तीन परसेंट के हिसाब से भी मिल सकता है, साढ़े तीन पे भी मिल सकता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर सिर्फ KYC के माध्यम से लोन मिल रहा है और आपकी एलिजिबिलिटी चेक की जाएगी, मतलब एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार के बीच की जो भी लिमिट होगी आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड के बेस पर, वो आपको यहाँ पर दे दी जाएगी। एलिजिबिलिटी में आप देखेंगे और उसके बाद आप देखेंगे दोस्तों ओनली ऑन अप्रूवल है, ठीक है, मतलब यहाँ पर आपको कुछ करना ही नहीं है। ये लोन उन लोगों के लिए दोस्तों बहुत ही शानदार है जिनका cibil score घटिया है, जिनका cibil score आज तक बना ही नहीं है, जिनके पास इनकम का कोई प्रूफ नहीं है। यहाँ पर ना तो इनकम मांगी जा रही है, ना cibil मांगा जा रहा है, और ओनली KYC, वो आप देख सकते हो दोस्तों, ओनली KYC। भाई इससे शानदार लोन आपको कहाँ मिलेगा, आप सोचो, आपके आधार कार्ड पैन कार्ड के बेस पर, और यहाँ पर आपको अप्रूवल मिल रहा है, लोन मिल रहा है एक हज़ार से लेकर तीस हज़ार रुपये का। आगे अगर हम बात करते हैं कि भाई यहाँ पर जो ब्याज है वो आपका 2.4% पर मंथ से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, तो आप में से बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि यार ये ज़्यादा है, 2.4% से स्टार्ट है, पता नहीं तीन परसेंट साढ़े तीन परसेंट पर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर स्टार्ट है इतने से। पर इसके ऊपर वाला जो लोन है, जो कि ये भी आपको दोस्तों आपको तीन महीने के लिए मिल रहा है, यहाँ पर आप देखेंगे आपको बताया गया है कि भाई बीस हज़ार रुपये आपको मिल जाएंगे 2.4% पर मंथ के हिसाब से, मतलब फिक्स है, यहाँ पर ब्याज फिक्स है 2.4%, जो कि KYC करनी है, एलिजिबिलिटी दो चीक है और दो यहाँ पर देखने को मिलेगा KYC एलिजिबिलिटी, और थर्ड पर आपको बैंक स्टेटमेंट देखने को मिलेगा। अगर आप बैंक स्टेटमेंट लगा देते हो तो आपका जो ब्याज है दोस्तों वो पड़ेगा, यहाँ पर आप देखेंगे बैंक स्टेटमेंट के साथ 2.4% पर मंथ महीने का, और उसके बाद दोस्तों सिंपल आपको अप्रूवल मिल जाएगा। बस इतना काम करना है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना है। तो देखो यहाँ पर दो चीज़ें हैं, बैंक स्टेटमेंट लगा रहे हो, ठीक है, अगर आप बैंक स्टेटमेंट लगाएंगे तो वही आपको जो है ब्याज कम पड़ेगा, बैंक स्टेटमेंट नहीं लगा रहे ब्याज ज़्यादा पड़ेगा। पर दोनों ही कंडीशन में ये ऐप आपके लिए शानदार हो सकती है। इस ऐप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट्स बॉक्स में मिल जाएगा। लिंक पर क्लिक करके जाएंगे, सीधे प्ले स्टोर पर पहुंच जाएंगे। प्ले स्टोर पर पहुंचना है, इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद दोस्तों दो ऑप्शन मिलेंगे, KYC वाला और दूसरा मिलेगा आपको जो है यहाँ पर बैंक स्टेटमेंट वाला। किसी भी ऑप्शन को चुनकर लोन के लिए यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।